उन्नीस सौ निन्यानवे की बात होगी या ज़्यादा से ज़्यादा सन दो हज़ार की बात होगी। उन्नीस सौ निन्यानवे की ही शायद होनी चाहिए बात। पहली बार अपने राम चार धाम की यात्रा पर गए, साधु ही साधु थे, एक गृहस्थ व्यक्ति साथ में थे। तो यमुनोत्री जी जा रहे थे, तो जहाँ धर्मशाला में रुके थे वहाँ से फिर पैदल चल के, अब तो रास्ता आगे तक बन गया है तो आगे तक गाड़ी चली जाती है और फिर पैदल पाँच सात किलोमीटर से चलना पड़ता है, हैं छः किलोमीटर, हाँ पहले ज़्यादा चलना पड़ता था पैदल। तो वहाँ रुक गए धर्मशाला में। अब वहाँ से नीचे जमुना जी थी, ठंड खूब थी, पानी भी बरस रहा था, पर हमको तो बड़ा भाव जम भरा, भाई जमुना जी, हम लोग तो जमुना किनारे रहने वाले हैं वृंदावन धाम में, तो अब यहाँ रात भर रुके हैं जमुना जी के तट पे, तो जमुना जी में स्नान करें। तो और लोग तो जो है वो ठंड के मारे लेटे थे कंबल ओढ़ के, और अपने राम कमंडल उठाए और बिना किसी को बताए चुपचाप वहाँ से चले। पहाड़ में ऐसा होता है कि देखने में लगता है ऐसा कि बिल्कुल ये पास में ही है, पर जब उतरने लग जाओ तो बड़ी दूरी निकलती है। हमको लगता है ऐसे ही था कि बिल्कुल पास में है, लेकिन जब उतरने लगे अरे भैया ना तो अब इधर के रहे ना उधर के रहे, ऊपर जाएं कि नीचे आवें। तो उतर के खैर भगवत कृपा से नीचे चले गए। पहाड़ के जो लोग होते हैं उनको पर्वतीय रास्तों में चलने का अभ्यास होता है, और हम लोग तो उतना अभ्यास भी नहीं होता, पर कहीं गिरे विरे नहीं, पहुंच गए जमुना जी के। जल बहुत ठंडा ठंडा तो रहता ही है। कमंडल से दो चार कमंडल ब्रह्मपात रखते थे, दो चार कमंडल सिर पे डाले और पत्थर पे बैठ के वहीं संध्योपासन किए। और फिर एकदम शरीर का कोई ज़्यादा वो नहीं रहा, भान नहीं रहा, भले ही ठंड थी, बड़ा आनंद आया। और हमने गीत गोविंद की एक अष्टपदी मन में आया कि यमुना जी हैं, इनको रास की अष्टपदी सुनावें। अब जैसे ही गाने लग गए, ऐसी आवाज़ जैसे गंगा जी की आ रही, ऐसी यमुना जी की आ रही थी, गाने लग गए। न जाने कितनी बार अष्टपदी गाई होगी, चंदन चर्चित नील कलोवर पीत वसन बनमाली, कितनी बार अष्टपदी ये गाई होगी। लेकिन उस दिन का गाना ऐसा अद्भुत हुआ कि यमुना जी के जल जल तो एकदम ऐसा हो गया नीलमणि, और जितनी शिलाएं थी वो सब दिव्य प्रकाश से चमक, एकदम नीलमणि के जैसी चमकने लगी। पहले पत्थर थे सब, सब मणिमय जैसे होकर के चमकने लगे। और हम भी एकदम होश ही नहीं रहा, हम कहाँ बैठे हैं, कैसे बैठे हैं, क्या बोल रहे हैं, क्या। इसके बाद जब लोग आए वो खोजे सब कहाँ चले गए, महाराज कहाँ गए, देखा तो हम नीचे थे। फिर और लोग भी आ गए, त्यागी जी वगैरह भी आ गए, फिर हम ऊपर आए। अब ये है यमुना जी वही हैं, गंगा जी वही हैं, लेकिन वे चाहें तो एक झलक अपनी दिव्यता की दिखा सकती हैं, और नहीं तो कुछ नहीं दिखेगा, यही ईंटा पत्थर दिखेगा। और ये सब दिव्य भूमि है, कब अपने स्वरूप की अनुभूति करा दें, ये इनकी कृपा की।
श्री सीताराम। प्रतिदिन सत्संग एवं दर्शन के लिए श्री महाराज जी के ऑफिशियल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।